नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त देशराज बिरथल और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक और पौधे की जानकारी। ये पौधा है आज का आड़ू, जिसे पिंच बोलते हैं इंग्लिश में, और इसके अंदर दोस्तों वैरायटी आती हैं छः से सात वैरायटी है, जैसे सफ़ेदा हो गया, फ्लोरिडा सन हो गया, शान पंजाब हो गया, प्रभात हो गया। और शान पंजाब में सोलह तैंतीस वैरायटी है, जो ये मेरे पीछे पौधा खड़ा है सोलह तैंतीस वैरायटी का है शान पंजाब का। इसका फ्रूट लग थोड़ा छोटा आता है, लगभग तीस ग्राम का फ्रूट आता है। और जो एक वैरायटी और लगा रखी है हमने प्रभात वैरायटी, उसका फ्रूट पैंतालीस ग्राम का फ्रूट आता है और उसका फ्रूट है ना इससे थोड़ा ज़्यादा मीठा होता है। लगभग चलती है शान पंजाब वैरायटी हरियाणा, राजस्थान और पंजाब के अंदर। ये पौधा रेतीली मिट्टी में भी ग्रो कर सकता है और अच्छा ग्रो करता है। इसकी फ्रूटिंग ये मान लीजिए आप तीन साल के बाद में लगभग पचास किलो प्लस एक प्लांट हमें फ्रूट दे दे देता है। और ये पौधा मेरे पीछे है दो साल का। दो साल के पौधे के लिए आज तक हमने जो भी किया, जैसे पौधे लगाने की जानकारी मैंने पिछली वीडियो में दी थी, डेढ़ बाई तीन का हमें गड्ढा खोद लेना और उसके बाद में हमें क्या करना, उसके अंदर गोबर की खाद है। इस पौधे के अंदर दस के जी गोबर की खाद हमें स्टार्टिंग में डालनी पड़ती है, क्यों ये जल्दी फल उठा लेता है। और फ्रूटिंग के टाइम पे हमें और न्यूट्रिशन वगैरह देनी पड़ती है। और इस पौधे के अंदर क्या होता है कि तीन साल, चार चार साल के बाद में लगभग एक क्विंटल तक फल आ जाता है इस पौधे के अंदर। और जो फ्रूटिंग आती है ना वो लाजवाब आती है इस इस पौधे के अंदर, शान पंजाब के अंदर। और इसके अंदर एक और ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि इस पौधे के अंदर आपको जो ये फ्रूट होता है ये बिल्कुल गहरा गहरा टाइप में आता है, आपको तोड़ना पड़ेगा। लगभग पंद्रह सेंटीमीटर आपको हर एक फ्रूट के बीच में गैप रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर गैप नहीं होगा तो फ्रूट छोटा बनेगा, अगर गैप होगा तो फ्रूट की साइज़ अपना पौधा अपने वैरायटी के अनुसार ले लेगा। उसके बाद में हमें इस पौधे के अंदर मेन प्रॉब्लम क्या आती है, लगाने के बाद में डिमक वगैरह क्या आती है। डिमक के लिए हमें क्या करना चाहिए, एक तो हमें कच्ची गोबर की खाद नहीं डालनी चाहिए। जो हर एक पौधे में हम जो भी पौधा लगाते हैं कच्ची गोबर की खाद डालते हैं उसके अंदर डिमक आ जाती है। और सबसे ज़्यादा कंप्लेंट यही आती है कि डिमक आ गई, तो कच्ची गोबर की खाद नहीं डालनी। और क्लोरोपेरोफास एक दवाई का नाम है, जो बी सी सी क्लोरोपेरोफास पचास एम एल प्रति लीटर के हिसाब से हमें पाँच लीटर पानी में मिला के उसके अंदर ड्रेंचिंग कर देनी है पौधा लगाने के बाद में। उसके बाद ये डिमक से बचा रहेगा। जब भी एक एक साल के अंदर फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है, अगर अच्छी ग्राफ्टिंग का पौधा तो एक साल के बाद में ये स्टार्ट हो जाएगी। फ्रूटिंग स्टार्ट होती है तो हमें पहले लेना है इसका फंगस का स्प्रे। फंगस का स्प्रे लेने के बाद में हमें लेना चाहिए, फंगस में आप सी ओ सी ले सकते हो, मैनकोजेब ले सकते हो, सिजेंटा की आती है, रेडोमिल आ सकती है, ये भी ले सकते हो। उसके बाद में हमें क्या करना है दोस्तों, इसके अंदर इंसेक्ट का स्प्रे, जब फ्रूट बन जाए तो इंसेक्ट का स्प्रे करना पड़ेगा। इंसेक्ट में आप जो भी ले सकते हो, जो आपके पास हो, रेगोर हो, मोनोक्रोटोफास हो, या फिर इसके अंदर एक और आती है लेमडा, लेमडा भी ले सकते हो इसके अंदर। और जो, क्योंकि इसके अंदर एक और प्रॉब्लम आती है फल मक्खी, उसके लिए आपको स्पेशल दवाई वगैरह अपने एरिया में जो कौन सी दवाई चलती है वो लेनी पड़ेगी। और इसके अंदर कोई वैसे कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं आती, जो फंगस के और इंसेक्ट के आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। और कंट्रोल करने के बाद में अगर आप अच्छे से मैनेजमेंट करते हो तो ये तीन साल का पौधा आपको पचास के जी तक फ्रूट दे सकता है और पाँच साल के बाद में आपको एक क्विंटल तक फ्रूट ले सकते हो आप इस पौधे के अंदर। और इस पौधे के अंदर ख़ास बात ये होती है कि हमें जो कलम तैयार करनी पड़ती है जो इसी के अंदर से हम निकाल सकते हैं। अगर हमने दस पौधे अपने प्लॉट पे या खेत में लगाए हुए हैं तो हम उसी के अंदर से सौ पौधे ही बना सकते हैं इसी के अंदर। उसके अंदर क्या करना पड़ेगा, जो एक साल पुरानी टहनी हो जाती है, जो दिसंबर में एक साल पुरानी हो जाएगी तो उस टहनी को काट के हम एक हज़ार P P M alcohol fifty percent के अंदर डुबो के उन टहनियों को और हमें मिट्टी में लगा देना है, जिससे क्या होगा फिफ्टी परसेंट तक जर्मिनेट हो जाएगी, ये रूटिंग कर लेगी। यार अगर हम बगैर दवाई के लगाते हैं तो थर्टी परसेंट, ये मैंने एक्सपेरिमेंट खुद किया हुआ है, थर्टी परसेंट एक्सपेरिमेंट हो जाएगा। और जो इसके अंदर और तो कोई ख़ास मेरे को दिखाई नहीं दिया कि भाई मैं आपको जानकारी दूं जितनी, क्योंकि ये पौधा रफ एंड टफ पौधा मान सकते हैं इसको हम। ये हर एक ज़मीन में हो जाएगा, टाइट में भी रेतीली में भी। टाइट में थोड़ा ये होता है कि जल्दी ग्रो कर जाता है पौधा, रेतीली में थोड़ा टाइम लगता है हमें। और ये तो हमने इसके अंदर ऊपर जाली लगा रखी है, जो जैसे पक्षी वगैरह आता है ना, पक्षी वगैरह बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं पौधे को, जो फ्रूटिंग हो रही है वो काट काट के नीचे डाल देते हैं। और अगर कोई इस पौधे के बारे में नई जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स हम इसको कट कर देंगे और नया पौधा लगाने के लिए इन टहनियों को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में हमें इसको जहाँ पे कट किया वहाँ पे सी ओ सी की स्प्रे वगैरह या फिर कोई अच्छा सा फंगिसाइड या फिर organic फंगिसाइड ले लेंगे, क्योंकि जहाँ पे कट किया जाता है वहाँ पे फंगस आने का चांस हो जाता है और पौधा ख़राब होने का डर रहता है। और फंगस कंट्रोल होने के बाद में हम इसको छोड़ देंगे और जब भी ये लगभग जनवरी में जनवरी में दोबारा से फ्रूटिंग स्टार्ट होगी और फ्रूटिंग फ्रूटिंग स्टार्ट होने के बाद में फिर इसी साइकिल में चल, चला जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, ये थी आज की आड़ू की जानकारी और जो मैंने आपको दी है। और इसके बारे में आपको जो भी पूछना है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।